इस चुनाव में देश वाश्यों की विवेग बुद्धी पर गर्व होता है क्योंकि उन्होंने प्रपएगंड़ा को परास्त कर दिया है। साथ साल के बाद ये हुआ है कि भारत के लोकतंत्र की छे दसक के बाद आयो ये घटना असामान्य घटना है। कि आखिर तक पराजयुपी स्विकार हो रहा है, और दमें मन से, कम मन से, बीजय की स्विकार हो रहा है. क्योंकि उन्होंने बार बार धोल ठता था एक प्र हई सरकार। इस से बड़ा स्थ्त्य क्या हो सकता है। कि हमारे दस साल हुए है वीस और बाकी है। एक किया है बहुत दशकों के बाद कि देश की जनता ने एक सरकार को तीसरी बार देश की सेवा करने आपका हुआ साट साल के बाद देख हुआ है कि दस साल के बाद कोई एक सरकार फिर से उसकी बापस ही हुई है और मैं जानता हूँ कि भारत के लोकतंत्र की छे दसक के बाद आयो यह घटना असामान यह घटना है और कुछ लोग जान बुश करके उससे अपना मूँ फेर करके बैठे रहे कुछ लोगों को समझ नहीं आया और जिनको समझ आया उन्होंने हो अल्ला उस तुशा में किया कि ताकि देश की जनता की इस विवेक बुद्धी पर देश की जनता के इस महत्वपुन निर्णे पर कैसे चाया कर दी जाए कैसे उसको ब्लक आउट किया जाए इसकी कोशिश हुई लेकिन मैं पिछले दो दिन से देख रहा हूं कि आखिर तक पराजय भी स्विकार हो रहा है और दबे मन से कम मन से विजय भी स्विकार हो रहा है कि आजरे सहाती जी कॉंग्रेस के हमारे कुछ साथियों को मरदय से धन्यवात करना चाहता हूं क्योंकि नतीजह आये तब से हमारे एक साथि की तरफ से मैं देख रहा था उनकी पाइटियों को समर्थन तो नहीं कर देते लिए कि आखेले जंदा रहे के दोड़ रहे थे और मैं कहता हूं वो जो कहते थे उनके मुझ में गीशकर और यह मैं क्यों कह रहा हूं क्योंकि उन्होंने बार बार ढोल पिता था एक तिहाई सरकार इससे बड़ा सत्य क्या हो सकता है कि हमारे दस साल हुए है बीस और बाकी है एक तिहाई हुआ है जो तिहाई बाठी और इसलिए उनकी भवी शमानी को लिए मैं उनके मुझ में गीशकर खादनिय सभाबती जी दस वर्सों के अखंड एक निष्ट अभिरत सेवा भाव से की हुए कार्य को देश की जनता ने जी भरकर के समर्थन दिया है देश की जनता ने आशिर्वात दिये हैं आधनिय सभाबती जी इस चुनाओं में देश वाज़ों के विवेग बुद्धि पर गर्व होता है क्योंकि उन्हों ने प्रपैगंडा को परास्त कर दिया है देश की जनता ने परफॉर्मस को प्राथ्विक्ता दिया है भर्म की राजनीती को देश वाथ्यों ने ठुकराया है और बरोसे की राजनीती पर विजय की महौर लगा है आदे ये सभाबती की सम्मिधान के 75 वे वर्ष में हम प्रवेश कर रहे हैं इस सदन के लिए भी ये पढ़ाव विशेस है क्योंकि इसे भी 35 सा भी है और इसलिए एक सुहक सहियोग है आदे ये सभाबती जी मेरे जैसे बहुत लोग है इस देश के सार्वजेने गीवन में जिनके परिवार में कोई गाउं का सरपंज भी नहीं रहा है गाउं का प्रधान भी नहीं रहा है राजनीती से कोई सरोकार नहीं रहा है लेकिन आज अनेक महत्मकों पदों पर पहुँच करके देश की सेवा करता है और उसका कारा बाबा साब आमबेड करने जो सम्विधान दिया है उतने हम जैसे लोगों आउसर दिया है और मेरे जैसे अनेक लोग है जिनको बाबा साब आमबेड कर दिवारा दिये गए सम्विधान के कारण यहां तक आने का आउसर मिला है और जन्ता जनार्दन ने उत पर महर लगाई तीसरी बार आने का मुगा मिल गया सम्विधान हमारे लिए यह कोई आर्टिकल्स का कमपाइलेशन महात्र नहीं है हमारे लिए उसका स्पिरीट भी और उसके शब्द भी बहुत मुल्यवान है है कि और हमारा मानना है कि किसी भी सरकार के लिए किसी भी सरकार की निति निधारन में कार्यकलापों मे हमारा संविधान लाइट हाउस का काम करता है दिशा दर्शक का का सभाम करता है हमारा मारदर्शन करता है आदेडिया सभापती जी मुझे आत है मैंने जब लोकसभा में हमारी सरकार के तरफ से कहा गया कि हम 26 नुमंबर को समिधान दिवस के रुपे बनाएं तो मैं हराम हूँ जो आज समिधान की प्रत लेकर के खूदते रहते हैं दुनिया में लहराते रहते हैं उन लोगों ने विरोध किया था 26 जनवरी तो है तो समिधान दिवस क्यों लाएं और आज समिधान दिवस के माद्यम से अध समिधान दिवस के माद्यम से देश के स्कूल कॉलेचिज में समिधान की भावना को समिधान की रचना में क्या भूमिका रही है देश के गर्मान में महापुरुसों ने समिधान के निर्मान में इन कारों से कुछ चीजों को छोड़ने का निर्णे किया इसके विशे में हमारे स्कूल कॉलेचिज में विस्तार से चर्चा हो निबंदस परदाये हो चर्चा सबाये हो एक व्यापक रूप से समिधान के प्रती आस्था का भाव जगे और समिधान के प्रती समझ भिक्सित हो देश वांचियों के लिए आने वाला पूरा कालखन समिधान हमारी सर्चे बड़ी प्रेड़ा रहे इसके लिए हम कोशिश करते रहे हैं और अब जब 75 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं तो हमने इसे एक जन उत्सव के रुप में राष्ट व्यापी सो बनाने बढ़ता है और इसे देश के कौने कौने में सम्विधान के भावना को सम्विधान के किसे को मकसद है उसके विशे में भी देश को आउगत कराने का प्यांस है आदनिया सभावतेजी देश की जनता ने हमें तीसरी बार जो आउसर दिया है वो आउसर विशिद भारत आत्म निर्वर भारत इस यात्रा को मजबूती देने के लिए इस संकल्प को सित्वी तक ले जाने के लिए हमें देश के कोटी कोटी जनों ने आशिरवाद दिये